दिल की चोटों ने कभी चैन से रहने न दिया, दिल की चोटों ने कभी चैन से रहने न दिया, जब चली सर्द हवा मैंने तुझे याद किया। कश्ती मैं को हुक्म रवानी भी भेज दो, कश्ती मैं को हुक्म रवानी भी भेज दो, जब आग भेज दी है तो पानी भी भेज दो। नाजरीन, मैं हूं Bismil आफ्ताब आलम और आप देख रहे हैं Urdu Hindi knowledge चैनल। हमारा जो आज का इंतखाब है वो है जोश मलिहाबादी, और जोश मलिहाबादी को उर्दू UGC NET का जो सिलेबस है उसमें Unit 4 में शामिल किया गया है। इसके अलावा UP TGT में भी इनको शामिल किया गया है। तो मैं इनसे मुतालिक आपके सामने सवालात भी बयान करूंगा और इनका तारुफ़, इनकी तसानीफ़। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले जोश मलिहाबादी का असल नाम शब्बीर हसन ख़ान था। कई नक्काद ने इनका नाम शब्बीर हुसैन ख़ान भी बताया है। इसके बाद में जोश मलिहाबादी ने इब्तदा में शब्बीर तखल्लुस इस्तेमाल किया था और बाद में जोश। जोश की पैदाइश 5 दिसंबर 1896 में मलिहाबाद में हुई है और कुछ नक्काद जो हैं इनकी पैदाइश को 1898 भी बताते हैं। जोश की वफ़ात 12 फरवरी 1982 इस्लामाबाद पाकिस्तान में हुई। हिंदुस्तान पाकिस्तान के जो बंटवारा हुआ उसके बाद में जोश मलिहाबादी पाकिस्तान चले गए थे शायद 1957 में। इसके बाद में जोश मलिहाबादी ने अपनी तालीम सीतापुर, ज़िला सीतापुर, ये उत्तर प्रदेश में पड़ता है, और इसके बाद में लखनऊ और आगरा वगैरह से इन्होंने तालीम हासिल की है। इससे मुतालिक सवाल आना बहुत मुश्किल है। इसके बाद में जोश मलिहाबाद के वालिद का नाम याद रखना बशीर मोहम्मद ख़ान था और जोश, जोश मलिहाबादी के दादा का नाम मोहम्मद अहमद ख़ान था, जो साहिब दीवान शायर थे। याद रखना जोश मलिहाबादी जो हैं उनके ख़ानदान में 5-6 पीढ़ियों से शायर होते चले आ रहे थे। इसी में इनके वालिद भी शायर थे, उनके दादा साहिब दीवान शायर थे। और इसके बाद में जोश के परदादा का नाम फ़कीर मोहम्मद गोया था, ये भी शायर थे और गोया इनका तखल्लुस था।
अब जानते हैं जोश मलिहाबादी के शायरी मजमुए। यहाँ से बहुत ही ख़ास वीडियो है, ये सवालात पूछे जाते हैं। तो इनके शायरी के मजमुए कितने शाया हुए मैं आपके सामने बयान करता हूँ। जोश मलिहाबादी का पहला शायरी मजमुआ जो है वो रूह अदब है। याद रखना, पहला मजमुआ रूह अदब है जो 1920 में शाया हुआ। इसके बाद में इनका दूसरा मजमुआ कलाम है शायरी का, शायर की रातें, ये 1933 में शाया हुआ। इसके बाद में नक्श निगार, नक्श निगार जो है 1936 में शाया हुआ। शोला शबनम, शोला शबनम जो है ये 1936 में ये भी शाया हुआ। और फ़िक्र नशात ये 1937 में शाया हुआ। मैं जो ये मजमुआ कलाम आपके सामने जो बयान कर रहा हूँ ये सभी शायरी के मजमुआ कलाम हैं। इसके बाद में हर्फ़ हिकायत, हर्फ़ हिकायत 1938 में शाया हुआ और आयात नगमात 1941 में शाया हुआ। अर्श व फ़र्श 1944 में शाया हुआ। असम्बलो सलासल सलासिल ये 1944 में भी शाया हुआ। ये दो मजमुआ कलाम हैं, अर्श व फ़र्श और इसके बाद में संबलो सलासिल, ये दोनों 1944 में शाया हुए। इसके अलावा 1936 में दो और कलाम इनके शाया हुए थे मजमुआ, नक्श निगार 1936 और शोला शबनम ये भी 1936। इसके बाद में 1945 में रामशो रंग ये 1945 में शाया हुआ है। इसके बाद में सैफो सबू, सैफो सैफो सबू जो है 1947 में शाया हुआ। और सरदो खरोश, सरूदो खरोश जो है वो उन्नीस सौ तिरपन में शाया हुआ। और समूम सबू उन्नीस सौ चौवन में, अलहामो अफकार, अलहामो इफ़कार ये उन्नीस सौ सड़सठ में शाया हुआ। सबसे आखिरी मजमुआ इनका है शायरी में अलहामो इफ़कार, ये उन्नीस सौ सड़सठ में शाया हुआ। इसके बाद में जुनून हिकमत और नजूम, नजूम जौहर, ये दो शेरी मजमुए हैं लेकिन दोनों रुबाइयात के हैं। सबसे पहले जुनून हिकमत जो है वो 1934 में शाया हुआ। ये रुबाई का जो रुबाइयाँ हैं इनकी लिखी हुई उसका मजमुआ कलाम है। और नजूम, नजूम जौहर जो है ये भी रुबाइयात का, ये उन्नीस सौ सड़सठ में शाया हुआ जब अलहाम इफ़कार शाया हुआ था। इनसे मुतालिक सवाल अगर पूछा जाएगा तो वो यूँ पूछेंगे जैसे जुनून हिकमत ये मजमुआ कलाम है या नज़्म है।
ये रुबाई का मजमुआ कलाम है या फिर ये गज़ल का मजमुआ कलाम है। इस तरह से इनसे मुतालिक सवालात पूछे जाएंगे, इनको याद रखना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद जोश मलिहाबादी के मरासी, ये भी याद रखना, कभी कभी जोश मलिहाबादी के मरासी को नज़्म में पूछ देते हैं कि इसमें से इनकी मरासी कौन सा है और इनकी नज़्म कौन सी है। तो जोश मलिहाबादी ने सिर्फ नौ मरासी लिखे हैं। बयान करता हूँ, नौ मरासी हैं, याद रखना, नौ के नौ। पहला आज़ादा हक, ये मरासी मरसिया है, और हुसैन और इनकलाब, हुसैन और इनकलाब ये भी मरसिया है, और मौजिदो मुफक्किर ये भी मरसिया है, वहदत इंसानी ये भी मरसिया है, तुलुए फ़िक्र ये भी मरसिया है, और छठा मरसिया है अज़मत इंसान, सातवां मरसिया है ज़िंदगी और मौत, इसके बाद में आठवां है पानी, और आखिर में नमा इनका मरसिया है आग और हुसैन। पानी, आग और हुसैन ये कई मर्तबा पूछे गए हैं, ये दोनों मरसिया हैं और इनको पूछ लिया जाता है नज़्म में देके कि इनमें से कौन सी न, ये नज़्म है या मरसिया है। इसके बाद में जोश की दीगर तहक़ीक़ात, जोश मलिहाबादी की दीगर तहक़ीक़ात अगर आप देखें तो सबसे पहले यादों की बारात, इसको याद रखना, ये जोश मलिहाबाद की खुद नविश्त है, सवान हयात है। सवान हयात कह लीजिए या ख़ुद नविश्त, इनको इसको यादों की बारात को पूछा जाता है इनमें से कौन सी खुद नविश्त है, तो यादों की बारात खुद नविश्त है और सवाना हयात भी है यही। इसके बाद में यादों की बारात जो है इनकी खुद नविश्त, ये उन्नीस सौ बहत्तर में लिखी गई और इसमें पांच अबाब हैं, पांच इसमें बाब हैं। इस पहला इसमें बाब जो है वो है चंद इब्तदाई बातें, दूसरा है मेरा ख़ानदान, ये यादों की बारात जो इनकी खुद नबिश्त है उसकी बात कर रहे हैं। उसमें पांच जो बाब दिए गए हैं उनको मैं बयान कर रहा हूँ। सबसे पहला है चंद इब्तदाई बातें, दूसरा है मेरा ख़ानदान, और तीसरा है मेरे चंद काबिल ज़िक्र अहबाब, और चौथा जो है वो है मेरे दौर के चंद अजीब हस्तियाँ, और पांचवा जो बाब है वो है मेरे माशके। इसके बाद में जोश मलिहाबादी की मशहूर नज़में, नज़मों को बहुत ही याद रखने की ज़रूरत है क्योंकि नज़म से मुतालिक ज़रूर सवाल आएगा। किसान, जंगल की शहजादी, शिकस्त जिंदा शिकस्त ज़िंदा का ख्वाब, जवानी की आमद आमद। जवानी से मुतालिक इन्हों की लिखी हुई नज़में जो हैं वो छः हैं। सबसे पहले तो इन्होंने लिखी है जवानी की आमद आमद, उठती जवानी, जवानी का तकाज़ा, जवानी के दिन, जवानी की रात, जवानी के साज़ बर्ग। इसके बाद में बरसात की बहारें, इसको याद रखना, बरसात की बहारें ये नज़्म है जोश मलिहाबादी की और इसी नाम से नज़ीर अकबराबादी जो जदीद नज़्म के पैगंबर माने जाते हैं उनकी भी नज़्म है बरसात की बहारें, और जोश मलिहाबादी की भी नज़्म का नाम बरसात की बहारें हैं। उसी तरह से जैसे मेरी गाय इस्माइल मेरठी की भी नज़्म लिखी हुई है, और दूसरे शायद जो जो हैं ब्रज नारायण चकबस्त उनकी भी एक नज़्म है, उसका भी नाम मेरी गाय है। तो उसी तरह से यहाँ पर बरसात की बहारें एक नज़्म है जो जोश मलिहाबादी की है, इसी नाम से नज़ीर अकबराबादी भी नज़्म लिख चुके हैं बहुत पहले। आगे है बदली का चांद, भूखा हिंदुस्तान, अलबेली सुबह, सुहागन, बेवा और फरेब हस्ती, महाजन और मुफलिस, नक्काद, जुल्मतें, ताजदार सुबह, जामुन बालियाँ और गंगा घाट, ये इनकी कुछ मशहूर नज़में थीं जोश मलिहाबादी की। अब जोश मलिहाबादी को हासिल हुए एजाज़ात व अलक़ाब, इनको भी याद रखना। जोश मलिहाबादी को शायर इनकलाब कहा जाता है, शायर शबाब कहा जाता है, शायर रोमान, शायर फितरत और शायर आज़म भी कहा जाता है। इस ये इनके अलक़ाब हैं। इसके बाद में जोश मलिहाबादी को उन्नीस सौ चौवन में हुकूमत हिंदुस्तान ने, याद रखना, हुकूमत हिंदुस्तान ने पद्म श्री के एजाज़ से नवाजा था। ये हुकूमत हिंदुस्तान ने इनको ये इनाम दिया था पद्म श्री। पाकिस्तान ये अठारह सौ उन्नीस सौ सत्तावन में चले गए थे, वहाँ इनकी बहुत बुरी हालत हुई। जोश मलिहाबादी जो है उनसे मुतालिक कुछ सवालात भी बयान करता हूँ, उसके बाद बात करते हैं। जोश मलिहाबादी से मुतालिक सवाल हैं। जोश मलिहाबादी 1924 में मुलाजमत के सिलसिले में हैदराबाद गए थे। हैदराबाद का सफ़र इन्होंने 1924 में किया। 1925 में दारुल तर्जुमा हैदराबाद में नाजिर अदब के अहदे पर फाइज हुए।
इसके बाद जोश मलिहाबादी 1935 में हैदराबाद से वापस अपने वतन लौट आए। हैदराबाद में तकरीबन ये 11 साल रहे। इसके बाद में जोश मलिहाबादी जो हैं वो 1936 में दहली से रिसाला माहनामा कलीम जारी किया। इसको याद रखना, पूछा जाता है जोश मलिहाबादी का रिसाला कौन सा है या उन्होंने कौन सा रिसाला दहली से निकाला, तो याद रखना 1936 में निकाला है और रिसाले का नाम है माहनामा था, ये कलीम जारी किया था। माहनामा का नाम है कलीम, इनके रिसाले का नाम कलीम, जिसको इन्होंने 1936 में जारी किया। इसके बाद में जोश मलिहाबादी ने 1948 से 1955 तक सरकारी रिसाला आजकल के मुदीर रहे। रिसाला है सरकारी आजकल, जिसके जोश मलिहाबादी अठारह उन्नीस सौ अड़तालीस से 1955 तक मुदीर रहे। इसके बाद जोश मलिहाबादी ने एक जनवरी, अब ये बात देखिए, जोश मलिहाबादी जो है एक जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन में पाकिस्तान चले गए और वहाँ तरक्की उर्दू बोर्ड के रिसाला उर्दू नामा की इदारत के फ़राइज़ अंजाम दिए। तो पाकिस्तान में ये है तरक्की उर्दू बोर्ड, इसका रिसाला है उर्दू नामा, इसके भी इदारत, इसके, इसकी भी इदारत जो है वो जोश मलिहाबादी ने की है। अब आखिर में जोश मलिहाबादी 22 फरवरी 1982 को इस्लामाबाद पाकिस्तान ही में इनका इंतकाल हुआ और इनकी जो मज़ार है वो भी इस्लामाबाद में ही है। तो नाज़रीन, मैंने आपके सामने ये बयान किया जोश मलिहाबादी का तारुफ़ और इनकी तसानीफ़। एक बात याद रखना, इनकी जो नज़्म सिलेबस में शामिल की गई हैं, किस नज़्म में किस बहर और वज़न का इस्तेमाल किया गया है, इससे मुतालिक मैं आपके सामने एक वीडियो पेश कर चुका हूँ, जिसका लिंक आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। आप इसको देखिए इस वीडियो को, और जितनी भी नज़में दी गई हैं सिलेबस में उन सभी की नज़मों के बहर वज़न को आप समझ सकते हैं। बहर और वज़न से मुतालिक सवालात आना लाजमी है। और एक बात मैं आपको बयान कर दूं, जो बच्चे मुझसे ये कह रहे हैं कि आप सर SUBSCRIBE और लाइक के लिए नहीं कहते हैं, तो ऐसी बात नहीं है। SUBSCRIBE और लाइक आपका दिल चाहे तो कीजिए, दिल चाहे ना कीजिए। अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप SUBSCRIBE कर सकते हैं, नहीं चाहिए तो कोई बात नहीं। खैर, अगले इंतखाब में हम आपके सामने हाजिर होंगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज़, शुक्रिया।